डियर पेरेंट्स एंड स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का द्रोण स्कूल में। सैनिक स्कूल की फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग खत्म हो गई है और अब आगे क्या होगा। कई जगह आपको अलग-अलग सोर्सेज से इंफॉर्मेशन मिलेगी कि हाँ सैनिक स्कूल की मेडिकल जो डेट है वो आ गई है, मेडिकल डेट आ गई है। अगर आपको कोई भी ऐसी इन्फॉर्मेशन मिलती है या आपको ऐसी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो सबसे पहले क्या कीजिएगा, आप सैनिक स्कूल के ऑफिशियल वेबसाइट पे जाइए, ठीक है। ये सैनिक स्कूल का ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका एड्रेस क्या है देखो, P E S A dot N C O G dot government dot in. इस साइट पे जाने के बाद, इस साइट पे जाने के बाद आपको क्या करना है, काउंसलिंग प्रोसेस पे क्लिक करना है, काउंसलिंग शेड्यूल पे जाइए आप। वहाँ जाने के बाद देखिए यहाँ क्या दिया हुआ है। सबसे पहले आपका दिया हुआ है कि रजिस्ट्रेशन चॉइस फिलिंग डेट कब है, ये छः तारीख को स्टार्ट हुआ था, सिक्स छः मार्च 2023 को, ठीक है। और registration and choice filling date, last date आपका है, स्टार्ट डेट यहाँ है, लास्ट डेट यहाँ है। लास्ट डेट कितना है, यहाँ आपका लास्ट डेट है, लास्ट डेट आपका तेरह तारीख को था, तेरह मार्च कल बीत चुका है, ठीक है। उसके बाद फिर क्या है, सीट एलोकेशन रिजल्ट, यहाँ रिजल्ट शो करेगा। फिर आपका है verification physical cum medical, start date, start date है और यहाँ आपका लास्ट डेट है। यहाँ आपको जो इन्फॉर्मेशन मिलेगा ये ऑफिशियल साइट है, तो इस साइट पे ही रेगुलर विजिट कीजिए। यहाँ क्या दिखा हुआ देखिए, kindly visit regularly this web page for updated next schedule. जो भी शेड्यूल आपको यहाँ इन्फॉर्मेशन मिलेगी ये ऑफिशियल इन्फॉर्मेशन होगी, अदर सोर्सेज की इन्फॉर्मेशन पे इतना बिलीव मत कीजिएगा, ठीक है। तो इस पे जाके इसके बारे में डिटेल देख लीजिएगा। अभी क्या है, अभी फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग खत्म हो गई है। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग खत्म होने के बाद अब क्या होगा, आगे क्या करें क्या नहीं करें, इसी के बारे में हम बात करेंगे। आगे क्या करना है, फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग खत्म होने के बाद आप जहां ऐसे लॉगिन किए थे वहीं आपको यहां देखिएगा कॉर्नर पे, यहां कॉर्नर पे आपको कैंडिडेट रिजल्ट, देखिए यहां कॉर्नर पे आपको कैंडिडेट रिजल्ट का ऑप्शन है, यहां आपका रिजल्ट शो होगा। तो यहां आप अपना रिजल्ट देख लीजिएगा। रिजल्ट देखने के बाद फिर आपको क्या करना है क्या नहीं करना है, रिजल्ट आपको मिल गया कि हाँ मेरा रिजल्ट इतना है। उसके बाद क्या है, आपको देखिए जो भी कॉलेज अलॉट हुआ है कि हाँ ये कॉलेज आपको अलॉट हो गया है, ठीक है। कॉलेज अलॉट होने के बाद आप क्या करेंगे, ठीक है। पहला है ऑप्शन, या तो आप एक्सेप्ट कीजिए कॉलेज को, ठीक है, क्या कीजिए, या तो आप एक्सेप्ट कीजिए कॉलेज को, या उसके बाद फिर क्या है, कॉलेज एक्सेप्ट करने के बाद अगर आप कॉलेज एक्सेप्ट नहीं करते हो तो फिर रिकंसीडर के लिए दे दीजिए, ठीक है। रिकंसीडर में क्या होगा कि आप नेक्स्ट राउंड में राउंड टू में चल जाएंगे, काउंसलिंग के राउंड टू में चल जाएंगे, ठीक है। अगर आप एक्सेप्ट कर लेते हो तो वहीं आपका प्रोसेस रुक जाता है। अब आप जो भी आप जिस स्कूल में अलॉट हुआ है, जो स्कूल अलॉट हुआ है वो आपसे संपर्क करेगा, ठीक है ना। वो कांटेक्ट करेगा कि हाँ आप उस स्कूल को मतलब समझ लीजिए एक्सेप्ट कर लियो कि हाँ ये स्कूल में हमें एडमिशन लेना है, तो उस वो स्कूल आपसे कांटेक्ट करेगा। लेकिन अगर आप एक्सेप्ट नहीं किए, कहे नहीं एक्सेप्ट नहीं करना है, मुझे नहीं ठीक लग रहा है ये स्कूल, तो आप रिकंसीडर पे डालोगे, ठीक है ना। क्या करोगे आप, रिकंसीडर पे डालोगे। तो रिकंसीडर करोगे तो आप नेक्स्ट राउंड राउंड टू पे चल जाओगे, ठीक है ना। नेक्स्ट राउंड राउंड टू पे चल जाओगे। फिर क्या है, या तो आप एग्जिस्ट हो जाओगे, तो एग्जिट हो जाओगे, या एक्सेप्ट नहीं किए, रिकंसीडर नहीं किए तो आप एग्जिट ऐसे ही हो जाते। पिछली बार ऐसा हुआ था कि जो एक्सेप्ट भी नहीं किए थे, रिकंसीडर नहीं किए थे, उनको एग्जिट कर दिया गया था, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, या तो एक्सेप्ट कीजिए या रिकंसीडर या फिर एग्जिट करना होगा, ठीक है। फिर इसके बाद क्या होगा, अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया कि हाँ आपको जो कॉलेज अलॉट हुआ है या आपको जो स्कूल अलॉट हुआ है वो स्कूल में आपको एडमिशन लेना है, ठीक है। तो आगे क्या होगा, फिर आगे स्कूल आपसे कांटेक्ट करेगा, ठीक है। स्कूल आपसे कांटेक्ट करेगा। कैसे कांटेक्ट करेगा, आपने ईमेल वेरीफाइड कराया था, ठीक है, आपका ईमेल वेरीफाइड है, ठीक है, वहां उसके थ्रू होगा। फिर आपके फ़ोन नंबर के एसएमएस के थ्रू, कि आपको एसएमएस के थ्रू या ईमेल के थ्रू कॉलेज आपको भेजेगा इन्फॉर्मेशन कि आपको आगे क्या करना है, ठीक है। तो अगर आपका ये है नंबर बंद है या आप ईमेल नहीं यूज करें तो ईमेल ईमेल को भी रेगुलर यूज करते रहना, ठीक है। ऐसा ये है कि अगर आपके नंबर 240 या 240 प्लस आए हैं, आपके नंबर 240 या 240 प्लस आए हैं तो आपके चांसेस ज़्यादा हैं, इतना ध्यान रखिएगा, ठीक है। फिर क्या होगा, आपके ईमेल पे, एसएमएस पे आपके कॉलेज आपसे कांटेक्ट करेगा, कांटेक्ट स्कूल आपसे कांटेक्ट करेगा, कांटेक्ट में आपसे बताएगा कि आपको क्या करना है आगे, ठीक है। पहले तो हॉस्पिटल का नाम देगा आपसे, आपको हॉस्पिटल का नाम देगा कि किस हॉस्पिटल में जाके आपको मेडिकल कराना है, ठीक है ना। क्या करना है, किस हॉस्पिटल में जाके आपको मेडिकल कराना है, ठीक है। और उसके साथ वो फॉर्म भी देंगे हो सकता है अपना, हम्म तो आपको क्या करना है, हॉस्पिटल में जाके उनके जो हॉस्पिटल का नेम दिए होंगे वहां जाके आपको मेडिकल कराना पड़ेगा, ठीक है। मेडिकल में क्या होगा, या तो आप मेडिकली फिट हो गए या मेडिकली अनफिट हो गए, ठीक है। मेडिकल में हर तरह से जांच होगी, देखिए आपके आंख की जांच, ठीक है, फिर आपके दांत की जांच, फिर आपके फिर बोन्स वोन्स की जांच, माने हर मतलब ये समझिए ना कि SAINIK SCHOOL में जो जा रहे हैं वो किस लिए जा रहे हैं, उनका मेन एम्बिशन क्या है कि वो बच्चे सैनिक बनेंगे, वो मिलिट्री या हमारे जो भी जो आर्म फोर्सेस हैं या जो भी हमारी आर्मी है उनमें वो ज्वाइन होंगे, होंगे ना। तो उनमें ज्वाइन होने के लिए उन्हें मेडिकली फिट होना पड़ेगा, क्योंकि जो भी सैनिक है, जो भी मिलिट्री है हमारे देश की, वो ऐसे मतलब ऐसे हार्ड कंडीशन में भी रहते हैं कि अगर वो मेडिकली नहीं फिट होंगे तो बहुत ज़्यादा दिक्कत होने लगेगी। तो मेडिकली फिट होना उनको ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप मेडिकली फिट हुए तो ठीक है, अगर मेडिकली अनफिट हुए तो आप क्या करेंगे, ठीक है। मेडिकल में दो होगा, या तो आप मेडिकली फिट हो गए या मेडिकली अनफिट हो गए। स्कूल आपको बताएगा कि हाँ आपको कहाँ जाना है, ठीक है, किस मेडिकल, कहाँ जाकर आपको अपना मेडिकल कराना है। ये मेडिकल कैसा होगा कि ये सिविल वाला ही मेडिकल होगा, नॉर्मल कहीं का मेडिकल का नाम वो दे देंगे कि आप वहाँ जाके करा लीजिए, ठीक है। अगर आप फिट हुए तो आगे फर्दर प्रोसीड करोगे, अनफिट हुए तो उसके बाद क्या करना है, देखिए अगर आप मेडिकली फिट हुए, ठीक है, मेडिकली फिट हुए आप तो क्या करोगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा आपका, ठीक है ना, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। वो डॉक्यूमेंट आपको हमसे मांगेंगे कि हाँ हमें ये ये चाहिए, आप ये ला के दीजिए, आपका जो भी डॉक्यूमेंट आप पहले भी लगाए होगे वो सब वेरीफाई होगा, ठीक है, डीवी होगा आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। अगर आप मेडिकली अनफिट हुए, ठीक है, तो अगर और आपको ये लगता है कि नहीं अनफिट नहीं है हम और आगे मेरी कार्रवाई हो, तो आप क्या कर सकते हो, अपील कर सकते हो सर्विस डॉक्टर के पास, ठीक है। ये आप अपने जो भी स्कूल होंगे उनके प्रिंसिपल से आप कांटेक्ट करोगे हमें, तो आगे फर्दर अपील कर सकते हो सर्विस डॉक्टर के पास। ये सर्विस डॉक्टर जो होते हैं वो मिलिट्री के डॉक्टर्स होते हैं। अगर वे आगे जांच करेंगे तो जैसे मान लीजिए आप सिविल डॉक्टर के पास गए थे, वो आपको ये कहें कि नहीं आपके मतलब फिंगर में या कहीं कोई दिक्कत है, ठीक है, तो वो वहाँ बोलें कि सर्विस डॉक्टर बोले नहीं ये ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन वो अदर कोई प्रॉब्लम जांच करके निकाल दिए तो सर्विस डॉक्टर की ही बात मान्य होगी आगे, ठीक है ना। तो फिर क्या होगा, आगे आप अपील कर सकते हो, मेडिकली अनफिट हुए तो फिर अपील कहाँ करोगे, सर्विस डॉक्टर के पास, जो मिलिट्री में डॉक्टर्स हैं उनके पास करोगे, तो वो आगे आपकी जांच करेंगे, हाँ क्या दिक्कत है क्या नहीं है, अगर ठीक है तो आगे बढ़ा देंगे, एडमिशन हो जाएगा आपका, अगर नहीं ठीक होगा तो फिर आपको फिर वहाँ से मेडिकली अनफिट हो जाओगे, फिर आप अपील नहीं कर सकते, ठीक है। तो फिर क्या होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, मेडिकली फिट हो गए तो, अगर नहीं हुए तो अपील कर सकते हैं सर्विस डॉक्टर के पास, ठीक है। इसके बाद क्या है, अगर आपने एक्सेप्ट कर लिया तो ठीक है, एक्सेप्ट करने के बाद फिर क्या हुआ आपका मेडिकल, मेडिकल में फिर क्या हुआ आपका, फिट हो गए, तो उसके बाद फिर डॉक्यूमेंट क्या बोलेंगे, डीवी बोलेंगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, ठीक है। अगर आप अनफिट हुए, अनफिट हुए तो अनफिट के बाद क्या होगा, आप सर्विस डॉक्टर के पास जाओगे, अगर वहां भी वहां उन्होंने फिट बोले वो तो ठीक है, अगर वो भी अनफिट बोल दिया तो आप यहां से सेकेंड राउंड में आप अब नहीं जा सकते, ठीक है, क्योंकि आप मेडिकली अनफिट हो, आप सेकेंड राउंड में नहीं जा सकते, ठीक है ना। और जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद फिर आप आगे एडमिशन ले सकते हो, ठीक है, इतना हो गया। लेकिन अगर आपने राउंड वन में एक्सेप्ट नहीं किया, क्या किया, रिकंसीडर किया कि जो कॉलेज अलॉट हो रहा है हम उसमें एडमिशन नहीं चाहते हैं, हम आगे राउंड टू में पार्टिसिपेट होना चाहते हैं, ठीक है, तो राउंड टू में आप फिर से पार्टिसिपेट करोगे। क्या करोगे, राउंड टू में आप फिर से पार्टिसिपेट करोगे। देखिए क्या होगा, राउंड टू आने से पहले, अभी राउंड फर्स्ट खत्म हुआ है आपका, राउंड फर्स्ट खत्म हुआ है, अभी ये टाइम लेंगे लगभग 10 से 15 दिन, 10 से 15 दिन आपका समझ लिए, 10 से 15 दिन के टाइम पीरियड समझ लीजिए, इतने टाइम आपसे SAINIK SCHOOL लेगा। क्यों लेगा? क्योंकि अब उनको जो सीट खाली है, जो सीट वैकेंट है, उन पे वहाँ का मतलब लिस्ट निकालना है, ठीक है। वहाँ का लिस्ट निकालने के लिए आपसे टाइम लेंगे। क्या करेंगे, देखिए कैसे कैसे सीट निकालेंगे। जो रिकंसीडर पे क्लिक किए हैं, जो ये बोले हैं कि नहीं हम राउंड टू में पार्टिसिपेट होंगे, तो मान लीजिए उनको तो सीट मिल गई थी, अब वो राउंड टू में पार्टिसिपेट होंगे, राउंड टू में पार्टिसिपेट होंगे तो उनका जो सीट उनका फिक्स था वो अब फिर से वैकेंट हो गया, ठीक है ना। राउंड वन वालों की सीट वैकेंट हो गई, रिकंसीडर वालों की, जो मेडिकली अनफिट हुए, ठीक है, उनका क्या हुआ, उनका भी आपका सीट वैकेंट हो गया, मेडिकली अनफिट हुए। फिर क्या डॉक्यूमेंट अगर सबमिट नहीं कर पाए या डॉक्यूमेंट में कोई गड़बड़ी हुई, ठीक है, तो वो भी क्या होगा, वो भी उनकी भी सीट वैकेंट हो जाएगी। आप सोचिए ये तीन प्रोसेस करते करते आपके 10 से 15 दिन तो आराम से लग ही जाएंगे, ठीक है ना। 10 से 15 दिन के बाद फिर आपका राउंड टू का प्रोसेस शुरू होगा, ठीक है, राउंड टू का प्रोसेस शुरू होगा। आपको क्या करना है, आपको राउंड टू में जाना, जब आप राउंड टू में जाएंगे, ठीक है, राउंड टू में जाने से राउंड टू में आप रिकंसीडर या न्यू रजिस्ट्रेशन करना, जो कौन कौन से आएंगे, एक आएंगे रिकंसीडर वाले राउंड टू में, और कौन आएंगे, एक ऐसे लोग आएंगे जो जिन्होंने फर्स्ट में पार्टिसिपेट ही नहीं किया था, उन्हें न्यू रजिस्ट्रेशन कहेंगे, ठीक है, वो न्यू रजिस्ट्रेशन करके आएंगे जो राउंड फर्स्ट में पार्टिसिपेट ही नहीं हुए थे, ठीक है। ये दो चीजें हो गई। अब आप देखिए राउंड टू में आप गए हैं तो आपको क्या ख्याल रखना है, सीट मैट्रिक्स देखते रहना है, ठीक है, सीट मैट्रिक्स क्यों? क्योंकि ऐसा होगा कि राउंड फर्स्ट में जहां वैकेंट था या फिलअप हो गया, अब राउंड टू में क्या होगा, कुछ अनफिट हो जाएंगे, कुछ रिकंसीडर करेंगे, तो सीट मैट्रिक्स देख के और अपने हिसाब से उसके बाद ही फिलअप कीजिएगा राउंड टू में। सीट मैट्रिक्स जरूर देखिएगा। ऐसा हो कि कहीं सीट ही नहीं है और आप क्या किए हैं, वो भी अपने राउंड टू में उसको भी डाल दिए अपने चॉइस में, तो नहीं हो पाएगा उसमें, ठीक है ना। फिर आप राउंड टू में जाएंगे, राउंड टू में जाने पर फिर आप रिकंसीडर वाले हैं या आप न्यू रजिस्ट्रेशन वाले हैं, दो लोग वहाँ समझ लीजिए राउंड टू में पहुँच गए, ठीक है ना। एक वो जो राउंड वन में कहें कि नहीं हमें ये सीट नहीं चाहिए, हमें ठीक नहीं लग रहा है ये स्कूल, या हमसे डिस्टेंस में कोई भी रीज़न हो सकता है उनका, और जो न्यू रजिस्ट्रेशन किए हैं, जो राउंड फर्स्ट में पार्टिसिपेट नहीं किए हैं, वो भी राउंड सेकंड में जा रहे हैं, ठीक है। राउंड सेकंड में दोनों लोग गए। अब क्या हुआ, देखिए राउंड टू में क्या होगा, राउंड टू में फिर वही आपका आएगा, फिर आप चॉइसेस भरोगे, ठीक है। चॉइसेस भरने के बाद आपको स्कूल अलॉट होंगे, और स्कूल अलॉट होंगे, स्कूल अलॉट होने पे आप चाहते हो वांट टू एडमिशन, क्या है, वांट टू अलॉटेड स्कूल, आपको फिर स्कूल अलॉट होंगे, आप चाहते हो उसी स्कूल में अलॉट होना, want admission in allotted school, तो एक्सेप्ट करके फिर आप आगे बढ़ सकते हो, ठीक है ना, राउंड टू में। अगर आप नहीं सेटिस्फाई हो कि नहीं हमें फिर से राउंड थ्री में पार्टिसिपेट करना है, तो आप क्या कहोगे, not satisfied with the allotted school, फिर आप क्या करोगे, रिकंसीडर में फिर आगे आप फर्दर प्रोसीड करोगे, ठीक है ना, आप फर्दर प्रोसीड करोगे। यहाँ क्या है आपका, अगर आप राउंड वन में पार्टिसिपेट किए थे, ठीक है, राउंड वन में क्या कहते हैं, रजिस्ट्रेशन किए थे और लॉक कर दिए थे, ठीक है, रजिस्ट्रेशन किए थे और locking choices of for round one, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, एडमिशन आपको कॉलेज अलॉट हुआ, आप क्या किए, आपका मन था कि नहीं इस कॉलेज में लें कि ना लें, अगर आप नहीं किए तो रिकंसीडर आ गया, रिकंसीडर से आप राउंड सेकंड में पहुंचे, ठीक है। यहाँ क्या होगा, यहाँ फ्रेश रजिस्ट्रेशन उनके लिए होगा, देखो लिखा हुआ है fresh registration for round two is available, round one registered candidates need not register again. जो राउंड वन में रजिस्टर कैंडिडेट हैं उन्हें दोबारा रजिस्ट्रेशन करने की जरूरत नहीं है, ठीक है, रिकंसीडर करके वो राउंड टू में डायरेक्ट आ गए हैं। उसके बाद क्या है, display of newly added vacant seat, ठीक है, एंटिसिपेटेड वैकेंसीज, जो भी नई सीट्स हैं, जो नई सीट्स ऐड हुई हैं उसको, और जो भी ऐसी मिलने वाली सीट्स हैं उन्हें आपको दिखाया जाएगा, शो किया जाएगा कि इस स्कूल में ये, ये सीट खाली हैं। सीट मैट्रिक्स जरूर देखिएगा राउंड टू में, ठीक है ना। तो राउंड फर्स्ट में ये कंप्लीट होने के बाद आप रिकंसीडर किए, देखिए यहाँ क्या हुआ, आपको अलॉटेड स्कूल हुआ, अलॉटेड स्कूल के बाद एक्सेप्ट नहीं किए, आप कहे कि नहीं रिकंसीडर करेंगे, रिकंसीडर करके आप क्या हुआ, आगे बढ़ गए, ठीक है, आप आगे बढ़ गए तो फिर क्या हुआ, नई सीट दिखा रही है। और क्या है, choices can be changed by the candidate not allotted in round first, ठीक है। आप राउंड फर्स्ट में जो चॉइस फिल किए थे और आपको यह है कि नहीं मुझे अलॉट नहीं हुआ, तो आप चॉइसेस चेंज कर सकते हो, ठीक है ना। और क्या है, और ऑप्टेड फॉर Reconsideration in round first, ठीक है, या राउंड फर्स्ट में जो आपको मिला है वो भी चॉइस आपको नहीं चाहिए, या आप जो चाह रहे थे वो चॉइस आपको नहीं चाहिए, नहीं मिला है। देखिए क्या होगा, ये तो ये हो कि आप जो स्कूल चाह रहे थे वो आपको नहीं मिला, कुछ आपको दूसरा मिला हो, ठीक है, तो दूसरा कोई मिला है तो आप कहोगे कि नहीं मैं इसमें नहीं लेना चाहता, नेक्स्ट राउंड में पार्टिसिपेट होना चाहता, ठीक है, तो नेक्स्ट राउंड में आप पार्टिसिपेट हो जाओगे। उसके बाद क्या होगा, choices submitted of round one will be considered if not updated in round two. देखो राउंड टू में जो राउंड वन वाले हैं रिकंसीडर करके आए हैं, अगर वो अपना चॉइसेस अपडेट नहीं कर रहे हैं तो उन्हें क्या होगा कि जो राउंड फर्स्ट में आप भरे थे वही आपको राउंड टू में मान लिया जाएगा कि आपकी चॉइसेस यही हैं, ठीक है ना, क्लियर है। और क्या है, fresh choices submission for round two is newly registration candidate. जो कैंडिडेट फिर से न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, राउंड फर्स्ट में नहीं पार्टिसिपेट हुए थे, न्यू रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं, तो उनके लिए फ्रेश चॉइसेस फिर से दिखाई जाएंगे, ठीक है ना। तो ये होगा आपका एडमिशन का राउंड फर्स्ट में जो बचे हैं जिनका नहीं हुआ है वो फिर राउंड टू में जा सकते हैं, और फिर जिनका हो गया है वो मेडिकल के लिए जाएंगे, फिर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ऐसे आपका चलेगा, ठीक है ना। ये बात हुई आपकी राउंड वन के काउंसलिंग के बाद। और राउंड टू में बताया कि राउंड टू में अगर ऐसे करेंगे फिर क्या होगा, राउंड टू में सेम प्रोसेस होगा। राउंड टू में भी आप सबमिट करोगे, अगर आपको नहीं पसंद आ रहा है कि हाँ ये स्कूल मेरे लिए अच्छा नहीं है या मुझे अच्छा नहीं है, तो फिर आप फर्दर जाओगे राउंड थ्री में, फिर वैसे ही होगा। राउंड थ्री में भी आपका जो भी ये रहेगा, आपके चॉइसेस रहेंगे, फिर शो करेंगे, जो वैकेंट सीट रहेंगी वो फिर से शो करेंगे, ठीक है। राउंड थ्री के बाद ऐसे आगे फर्दर प्रोसेस होगा। अब बात यह है कि जो बच्चे, जिन बच्चों का नहीं हो पाया या जिन बच्चों का ऐसा रहा कि रह गया कुछ नंबर से, तो ऐसा नहीं है कि आपके अब सब कुछ खत्म हो गया है, ठीक है। अगर आपका एज ऐसा है कि आप नेक्स्ट ईयर फिर से पार्टिसिपेट हो सकते हो sainik school में, तो आप ज़रूर पार्टिसिपेट होना, ठीक है, आप ज़रूर पार्टिसिपेट होना। आपके लिए हमारे पास है 2024 का क्या है, सैनिक अल्फा बैच, ठीक है। सैनिक अल्फा बैच में हम क्या प्रोवाइड करा रहे हैं, आपको वीडियो लेक्चर्स प्रोवाइड कराएंगे, आपके एक्सरसाइज क्वेश्चंस प्रोवाइड कराएंगे, चैप्टर वाइज टेस्ट कराएंगे, फिर आपको एक Telegram group में ऐड किया जाएगा जिनमें क्या होगा अदर बच्चे भी रहेंगे। आपको कोई डाउट होते होता है तो आप उस डाउट को भेज सकते हो उस ग्रुप में और आप उसके बारे में डिस्कशन कर सकते हो कि क्या है क्या नहीं है। अगर आपका एज नेक्स्ट ईयर पार्टिसिपेशन के लिए रह गया तो ठीक है कि हाँ ऐसे देता है ना ग्यारह से तेरह के बीच में अगर आपका एज है, तो अगर आपका ऐसा है कि वन बार और, एक बार और अपीयर हो सकते हो तो आप हमारा सैनिक अल्फा का बैच ले सकते हैं, ठीक है ना, सैनिक अल्फा का बैच ले सकते हैं जिनमें ये ये फैसिलिटीज़ हैं। अगर आपका नहीं हुआ, अगर आपका नहीं हुआ तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि अभी उनतीस अप्रैल को नवोदय विद्यालय का एग्जाम है, ठीक है, नवोदय विद्यालय का एग्जाम है। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि अगर आपका नहीं हुआ तो आप नवोदय विद्यालय में भी जा सकते हैं। नवोदय विद्यालय का भी लगभग एग्ज़ाम का पैटर्न इससे sainik school से तो समझ लीजिए कम ही होता है, sainik school का ज़्यादा ही हाई लेवल का एग्जाम है। इसमें क्या होगा आपका, हमारे अगर आप बैच लेना चाहते हैं तो आप द्रोण स्कूल का अर्जुन बैच ले सकते हैं। अर्जुन बैच में हम इसमें क्या प्रोवाइड कराएंगे, video lectures, exercise questions, chapter test और Telegram group provide कराया जाएगा, ठीक है। देखिए अगर नहीं हुआ sainik school में या मेडिकली अनफिट हुए, कोई भी दिक्कत हो गई या डॉक्यूमेंट की दिक्कत हो गई, तो आप क्या कर सकते हैं, आप नवोदय में, नवोदय आपके पास बेटर चॉइस है, ठीक है ना। नवोदय में भी, नवोदय के भी स्टैंडर्ड जो है, नवोदय का स्टैंडर्ड बहुत अच्छा है और वहाँ की पढ़ाई, वहाँ का रिजल्ट भी बहुत अच्छा आता है, ठीक है ना। तो नवोदय के लिए आप अर्जुन बैच ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको ये लग रहा है कि नहीं आ, मैं नवोदय के टेस्ट दे के देखना चाहता हूँ कि हाँ नवोदय का टेस्ट दूँ कितने मार्क्स आ रहे हैं, तो आप नवोदय का मॉक टेस्ट ले सकते हैं। हमारे पास दस मॉक टेस्ट हैं नवोदय के, इसमें भी है अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स हैं, सिलेबस बेस्ड क्वेश्चंस हैं, टाइमली टेस्ट है और रैंकिंग अवेलेबल है। इसमें क्या होगा कि आप sainik school का पूरा सिलेबस पढ़ चुके हो, आपको लग रहा है कि नहीं नवोदय का सिलेबस पढ़, नवोदय का एग्जाम दे के देखते हैं, टेस्ट दे के देखते हैं कि कितना आ रहा है, उसके बाद डिसाइड करेंगे कि हाँ करना है कि नहीं करना है। तो आप क्या कर सकते हैं, टेन मॉक टेस्ट दे के खुद को सेल्फ इवेल्यूएशन कर सकते हैं कि हाँ मैं कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा हूँ। इसके अलावा अगर आप नवोदय, अगर आप ये चाहते हैं कि नहीं और मेहनत करना है और प्रैक्टिस करनी है, तो हमारे पास है पचास मॉडल पेपर का सेट है, ठीक है। इसके आप पीडीएफ डाउनलोड कर पाओगे, वीडियो सॉल्यूशंस आपको मिलेंगे, सिलेबस बेस्ट क्वेश्चन रहेंगे और हाँ इसका रेट बहुत, सक्सेस रेट बहुत अच्छा रहा है, ठीक है। तो ये कर सकते हैं आप, जिनका अगर रह गया किसी कारणवश तो आप नवोदय की, नवोदय आपके पास एक बेटर ऑप्शन है, ठीक है ना। तो इतना, अगर आपको कोर्स रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप क्या करिएगा, six two six zero three eight eight three six one पे आप कॉल करके इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, ठीक है। अगर आपको और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा कि आपको क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए, क्या आपको दिक्कत है, आप कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हैं, ठीक है ना। इतना ही रखते हैं इस वीडियो में, ठीक है, बाय।